पालक पनीर की सब्जी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, बहुत बार खाई होगी, लेकिन इतनी टेस्टी पालक पनीर की सब्जी आज तक नहीं खाई होगी। चलिए आज बनाते हैं एकदम नए तरीके से बहुत ही लाजवाब पालक पनीर, जो इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी आपको कि आप पालक पनीर हमेशा ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। बनाना बहुत आसान, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये लाजवाब सी palak paneer.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
लाजवाब सी पालक पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए मुट्ठी भर पालक और बहुत ही थोड़ा सा सोया। पालक के साथ थोड़ा सा सोया लेना ना भूलें, इससे पालक पनीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक गाजर छील कर लेना है और आधी कटोरी के करीब हरी मटर के दाने लेना है। सबसे पहले हमें पालक को एकदम रफली कट कर लेना है। इसकी मोटी डंडियाँ हटा सकते हैं या इसे भी साथ में पीस सकते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में करके, क्योंकि जब पालक को पीसेंगे तो सारी चीज़ें अच्छे से पिस जाती हैं। तो पालक को इस तरीके से एकदम रफली कट कर लिया है और सोया को भी कट कर लेंगे। आप चाहें तो बिना सोया का भी बना सकते हैं, लेकिन ये पालक पनीर को और भी ज़्यादा टेस्टी अगर बनाना है तो थोड़ा सा सोया ज़रूर डालें, इससे सौंधापन बढ़ जाता है, सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो पालक और सोया को हमने इस तरीके से कट कर लिया है। अभी हम गाजर को भी कट कर लेते हैं। तो गाजर अगर लंबी सी है, बड़ी सी है तो एक गाजर लें, अगर छोटी सी है तो दो तीन ले सकते हैं। और गाजर को इस तरीके से एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करना है। गाजर आप कोई भी कलर की ले सकते हैं। सब्जी को ज़्यादा टेस्टी बनाना है तो ये गाजर ज़रूर यूज करें। अब हम पालक को पीस लेंगे तो मिक्सी के जार में पालक और सोया दोनों ही डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर पीस लें या बिना पानी के भी आप इसे पीस सकते हैं। पालक और सोया एकदम बारीक पीस लेंगे। और हाँ, पालक बहुत ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, बस मुट्ठी भर पालक काफ़ी है। इससे पालक पनीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो मुट्ठी भर पालक और बहुत ही थोड़ा सा सोया ही पीसें। पालक को बाउल में निकाल लेंगे। अब हम पनीर कट कर लेते हैं। तो ये घर की पनीर मैंने यूज किया है, आप चाहे तो मार्केट से भी ले सकते हैं या घर पर एकदम ताज़ी ताज़ी सी पनीर बना सकते हैं। इससे सब्जी ज़्यादा टेस्टी बनती है। पनीर को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है और पनीर जितनी ज़्यादा आप यूज करना चाहते हैं, जितनी ज़्यादा आपको सब्जी बनानी है उतना ले सकते हैं। मैंने पनीर को इस तरीके से कट कर लिया है। अब हम कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करेंगे। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हो वो डाल सकते हैं। मैंने सरसों का तेल यूज किया। जीरा, तेज़पत्ता और लौंग का तड़का लगाएंगे। जीरा जैसे ही चटकने लगे इसमें अदरक, लहसुन, मिर्ची और प्याज का पेस्ट डालेंगे। साथ ही एक पिंच हींग डालेंगे सारी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर पका लेंगे। प्याज को हल्की हल्की सी सुनहरी कर लेना है। बहुत ज़्यादा इसे हाई फ्लेम पर ना भूनें, नहीं तो प्याज जलने लगेगी। तो मीडियम या लो फ्लेम पर इसे पकाएं। प्याज हल्की हल्की सी सुनहरी हो जाए तब हम इसमें पिसे हुए टमाटर डालेंगे। दो टमाटर को हमने पीस कर लिया है। टमाटर के साथ ही बहुत ही थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले पक सकें। अब हम साथ में मसाले भी डाल देंगे। टमाटर के साथ साथ मसाले भी पक जाएंगे। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच देगी मिर्च डालें। मसालों को दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। टमाटर के साथ साथ ये मसाले भी अच्छे से पक जाते हैं। मसाले जैसे ही पक जाए बारीक कटी हुई गाजर डालेंगे और गाजर के साथ ही मटर के दाने डाल देंगे। मटर और गाजर को अच्छे से भून लेना है। मसालों के साथ मटर और गाजर जब भुन जाए, इसे सॉफ्ट करने के लिए नमक डाल देंगे और नमक डालते ही मटर और गाजर फटाक से सॉफ्ट हो जाती है। तो जितना भी नमक सब्जी में डालना है स्वादानुसार यहीं पर डाल दें। इसे ढककर दो मिनट तक पका लें। गाजर और मटर जब सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें पनीर डालेंगे और पनीर पहले ना डालें, जब मटर सॉफ्ट हो जाए तभी डालें, नहीं तो पनीर टूट जाएगी और फिर सब्जी अच्छे से पकेगी भी नहीं। पनीर डालने के बाद इसे बहुत ही हल्के हाथ से संभालते हुए चलाएंगे ताकि पनीर टूटे नहीं। पनीर भी मसालों में अच्छे से मिल जाए, थोड़ी देर भुन जाए तब हम इसमें पिसी हुई पालक डालेंगे और पालक डालने के बाद बड़े ही आराम से इसे चलाना है, जल्दबाजी नहीं करना है। गैस के फ्लेम को मीडियम रखना है। पालक के साथ ही थोड़ा सा पानी डालेंगे। ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है तो पानी बहुत ही थोड़ा सा डालें, इतना कि पनीर में ये ग्रेवी चिपकी हुई होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे तो ये एकदम पानी जैसी ही हो जाएगी, खाने में टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो पानी बहुत ज़्यादा ना। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे और हाई फ्लेम पर इसे दो मिनट तक ढककर पका लेंगे। पालक डालने के बाद इसे हमें बहुत देरी तक पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारी चीज़ें पहले से ही पकी हुई हैं और पिसी हुई पालक को बस मिलाने के लिए हमें दो मिनट तक पकाना है। तो दो मिनट इसे ढककर हमने पका लिया है। पालक में अच्छी सी उबाल आ गई है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, ज़्यादा अच्छा टेस्ट लाने के लिए तो कसूरी मेथी ज़रूर डाल दें, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। थोड़ी सी हरी धनिया की पत्तियां डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब ये पालक पनीर खाने के लिए रेडी है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही लाजवाब लगती है। इसे आप तंदूरी के साथ खाएं या पूड़ी के साथ या पराठों के साथ, एकदम मस्त बनी है। एक बार इस तरीके से ये पालक पनीर की सब्जी बना करके खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आपको। और एक बार इस तरीके से बनाकर खा लिया ना तो हमेशा पालक पनीर ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। सुपर टेस्टी लगती है। तो बनाइए, खाइए और कमेंट करके फटाफट से बताइए कि ये लाजवाब से आपको पालक पनीर की सब्जी कितनी ज़्यादा पसंद आई।
क्या इसके पहले आपकी पालक पनीर इतनी ज़्यादा टेस्टी बनी थी? ये पालक पनीर देखने में जितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है, उससे कहीं ज़्यादा खाने में टेस्टी है। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मिस मत करिएगा। पालक का सीजन है तो फटाफट से इसे बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए। दोस्तों, आपको ये लाजवाब सी पालक पनीर बनाने की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी टेस्टी लाजवाब एकदम नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।